Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ स्वीटी एंड आप सभी का मेरे channel पे ढेर सारा स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही यूनिक और स्पेशल होने वाली है। आज मैं आपको जो नुस्खा बताऊंगी इसे इस्तेमाल करने का अपना ही एक तरीका है। मैं जो आपको स्किन ब्राइटनिंग और वाइटनिंग फार्मूला बताऊंगी, इसके इस्तेमाल से दोस्तों धूप की वजह से जो आपके स्किन में सनटेन हो जाते हैं वो रिमूव होगा। साथ ही साथ हमारे स्किन के जो कॉम्प्लेक्शन है वो आपका ब्राइटन प्लस लाइटन होगा और हमारे स्किन में जो अनचाहे बाल हो जाते हैं वो आपके धीरे धीरे जड़ से ख़त्म हो जाएंगे इसके इस्तेमाल से। तो दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है नारियल का तेल। मैंने यहाँ पे पैराशूट का लिया है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। नारियल का तेल दोस्तों हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटन करता है, साथ ही साथ हमारी स्किन में जो मेलानिन की मात्रा है उसे वो कम करता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन की कॉम्प्लेक्शन लाइटन होती है और हमारे डेड स्किन को भी रिमूव करता है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए हम लोग इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ नीचे जो बेल आइकन दिए है उसे भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे एक क्लीन बॉल, उसमें हम लोग यूज़ करेंगे एक चम्मच नारियल का तेल। आप इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे हाफ लेमन। दोस्तों ये हमारे स्किन में जो भी दाग धब्बे होते हैं उसे वो रिड्यूस करता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे वाइल्ड टर्मरिक, या फिर आपके पास अगर किचन में जो यूज़ करते हैं हल्दी वो है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों हल्दी को सदियों से हमारे स्किन में ब्राइटनिंग और लाइटनिंग के लिए यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ इसे यूपटन में भी इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हमारे स्किन में लगभग 10 से 15 मिनट तक हल्के हल्के मसाज कर लेना है। दोस्तों मैंने इसमें यूज़ किया है नींबू। नींबू हमारे स्किन के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। यह हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को लाइटन करता है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे हल्दी का यूज़ किया है। हल्दी भी हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को फेयर करता है और हमारे स्किन में जो अनचाहे बाल होते हैं उसे वो जड़ से ख़त्म करता है। और जो मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल यूज़ किया है यह हमारे स्किन में डेड स्किन को रिमूव करता है, स्किन के कॉम्प्लेक्शन को बढ़ाता है और साथ ही साथ हमारे स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है। दोस्तों इसे अच्छे से 10 से 15 मिनट तक मसाज करने के बाद हमें इसे ऐसे ही छोड़ देना है लगभग एक घंटे के बाद। उसके बाद आप इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। आप इस नुस्खे को कम से कम सप्ते में दो बार यूज़ कीजिए। इसके इस्तेमाल से आपकी जो स्किन की कॉम्प्लेक्शन है वो लाइटन प्लस ब्राइटन बनेगी।
आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए, खुशियाँ बांटिए। Bye bye, take care, love you.